नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। आपकी लाइफ में नॉलेज लाना, हीलिंग लाना और आपको अपनी बेस्ट लाइफ मैनिफेस्ट करना सिखाना मेरा लाइफ पर्पस है। मेरा नाम है रियो कश्यप और मैं एक स्पिरिचुअल मेंटर हूँ। अगर आप मेरे साथ काम करना चाहते हैं तो मेरे सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। हैप्पी womens day. पर क्या womens day को हैप्पी कहना जायज़ होगा जब इतनी सारी औरतें इतनी सारी मुश्किलें झेल रही हैं इस दुनिया में इनइक्वालिटी की वजह से? जब मैं फेमिनिज्म के बारे में पोस्ट्स देखती हूँ इंटरनेट पे तो बहुत सारी उस पर कमेंट्स होती हैं जहाँ पे लोग ये कह रहे होते हैं कि आजकल के ज़माने में कोई भी इनइक्वालिटी नहीं है। ऑल्दो वुमेन के राइट्स बहुत हद तक इम्प्रूव हुए हैं पिछले कुछ जनरेशन्स में, बट पूरी तरह से अभी भी हम इक्वल नहीं हैं और ये एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है कि हमें अब ज़रूरत नहीं है फेमिनिज्म की। और दूसरी साइड हमें ये भी देखने को मिलता है कि बहुत सारे लोगों ने फेमिनिज्म का गलत मतलब समझ लिया है और उसको लेके बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव एक्टिविज्म किया जा रहा है, जो हार्मफुल है ना सिर्फ बाकी जेंडर्स के लिए बट खुद विमेन के लिए भी। आज ये एपिसोड मैं अचानक से सबकॉन्शियस माइंड छोड़ के womens day में आ गई हूँ क्योंकि आज मुझे एक बहुत ही दुखद इमोशन फील हो रहा था और वो इसलिए क्योंकि मेरे खुद के experiences रहे हैं gender discrimination को लेके। मैं यहाँ अपने खुद के experiences के बारे में बात करने आई हूँ ताकि आप लोगों को एक पर्सनल नज़रिया मिले कि कैसे जब एक औरत के साथ, एक लड़की के साथ discrimination होता है, इनइक्वालिटी होती है, तो उसके साथ क्या बीतती है, उसको क्या फील होता है और उसका क्या लॉस होता है। तो शायद कुछ लोगों को इस चीज़ से थोड़ा पर्सपेक्टिव मिलेगा rather than just reading posts on Instagram, right? तो मैं शुरू करूँगी मेरे बचपन से। बचपन से ही मैंने ये चीज़ देखी कि क्योंकि मेरे मम्मी पापा के पास दो ही लड़कियां थीं, मैं और मेरी बहन, तो हमेशा मेरे मम्मी पापा के पास आके लोग दुख मनाते थे। मेरे दोनों पेरेंट्स डॉक्टर थे और उनका एक हॉस्पिटल है और लोग उनको आके पूछते थे कि आपके बच्चे कहाँ हैं, तो जब मेरे पापा या मम्मी बोलते थे कि हमारी दो बेटियां हैं तो उनके मुंह उतर जाते थे, एकदम से वो सैड हो जाते थे और हमदर्दी जताते हुए मेरे पेरेंट्स को बोलते थे कोई बात नहीं, भगवान अगर एक जगह से कृपा कम कर देता है तो दूसरी जगह से दे भी देता है। ये एक बहुत ही वियर्ड स्टेटमेंट थी और ये एक नहीं बल्कि कई लोग यही सेम चीज़ अलग-अलग वर्ड्स में बोलते थे कि don't worry, अगर आपके पास एक जगह लॉस हो गया लेकिन कहीं दूसरी जगह आपको ज़रूर प्रॉफिट होगा क्योंकि आप इतने अच्छे इंसान हो। ये चीज़ बहुत ही एब्सर्ड थी और मेरे पेरेंट्स जब ये चीज़ें सुनते थे दूसरों के मुंह से तो वो उनको एकदम से शट डाउन कर देते थे ये बोल के कि हमारी बेटियां लड़कों के जैसी ही हैं, जो कि इन इटसेल्फ एक डिस्क्रिमिनेटरी स्टेटमेंट है। तो अगर आप ये कहते हो कि मेरी लड़कियाँ लड़कों जैसी हैं, तो आप उनकी खुद की आइडेंटिटी इरेज कर रहे हो। आप उनको ये सिखा रहे हो कि उनको एक्सेप्टेबल होने के लिए, उनको इज़्ज़तदार होने के लिए, उनको वैल्यूएबल होने के लिए लड़कों जैसा बनना पड़ेगा, कि उनकी लड़की होने में कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन मैं अपने पेरेंट्स को फिर भी इस चीज़ के लिए तो सराहना देती हूँ कि एटलीस्ट वो खड़े तो हुए, उन्होंने कुछ तो बोला। उनका माइंडसेट जितना भी डेवलप था उस टाइम के लिए, उतना ही उन्होंने बोला और वो काफ़ी था लोगों को चुप कराने के लिए। और बहुत बार ऐसा भी होता था कि हमारे कई एक्सटेंडेड रिश्तेदार जो थे वो मेरे पेरेंट्स को ये बोलते थे कि मेरा बेटा अब बड़ा हो गया है, अब वो कॉलेज जा रहा है तो आप उसके कॉलेज की फ़ीस पे कर दो। अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे पापा हमेशा रेडी रहते थे दूसरों की कॉलेज फ़ीस देने में और दूसरों को कुछ भी हेल्प करने में, लेकिन उनके मांगने का तरीका बहुत अजीब था। वो इसलिए कॉलेज फ़ीस अपने लड़के के लिए मांग रहे थे क्योंकि उनके दिमाग में ये था, मेरे पेरेंट्स हमारी एजुकेशन पे कुछ नहीं खर्च करने वाले क्योंकि हम लड़कियाँ हैं, हमें तो बस वो शादी करके भेज देंगे स्कूल के बाद, तो जो कॉलेज का पैसा है, जो कॉलेज की फंड्स हैं, वो उनके बेटे पे हम लगा सकते हैं। I mean talk about entitlement, इसमें तो इतनी सारी और प्रॉब्लम्स भी हैं, लेकिन एंटाइटलमेंट सबसे बड़ी है। और कुछ लोग तो इतने एंटाइटल्ड थे कि वो आके मेरे पेरेंट्स से लड़ाई कर चुके हैं कि आप अपनी बेटियों पे पैसा लगाना बंद करो, उनको कॉलेज क्यों भेजा है और अपनी जायदाद, अपनी विल में हमारे बेटे का नाम लिखो। अगर आपको ये सब सुन के अजीब लग रहा है, अगर आपको लग रहा है कि ऐसा कहीं नहीं होता, तो आप बहुत गलत हो, क्योंकि ऐसा मैंने अपने आसपास बचपन से बहुत ज़्यादा देखा है। इसके अलावा मेरी मम्मी को हमेशा पूरी उम्र बहुत ही ज़्यादा gender discrimination एक्सपीरियंस करना पड़ा है। अब ये मेरी मम्मी की कहानी है, मेरी कहानी नहीं है बताने के लिए, बट फिर भी जो मेरी ऑब्जर्वेशन है वो मैं आपको बताऊंगी ताकि आपको और पर्सनलाइज्ड नज़रिया मिले। ये मेरी फैमिली का एक जनरेशनल पैटर्न है जो मैंने नोटिस किया है गर्ल चाइल्ड निगलेक्ट का। मेरी नानी को शायद निगलेक्ट किया गया था just for being a girl, और मेरी नानी ने इन टर्न मेरी मम्मी को निगलेक्ट किया और मेरी मम्मी ने इन टर्न मुझे निगलेक्ट किया। मेरी मम्मी सबसे बड़ी थी, उनके दो भाई हैं। जब वो छोटी थी तो उनको उनके पेरेंट्स और जो भी फैमिली मेम्बर्स थे आसपास, वो सारे उनको निगलेक्ट करते थे जस्ट बिकॉज़ वो एक लड़की हैं। और क्योंकि मेरी मम्मी बहुत ही स्ट्रॉन्ग हेडेड इंसान है, इवन बचपन में भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग हेडेड थी वो, तो उन्होंने ये चीज़ कभी एक्सेप्ट नहीं की।
उन्होंने हमेशा इस चीज़ के अगेंस्ट रिबेल किया है। छोटी छोटी चीज़ों से लेके जैसे कि उनके भाइयों को दूध देना, लेकिन उनको दूध में बहुत सारा पानी डाल के देना और उनके भाइयों को स्कूल जाने देना, उनकी फ़ीस भरना, लेकिन मेरे मम्मी को स्कूल भी जाने ना देना, उनके भाइयों को खिलौने ला के देना, लेकिन मेरी मम्मी को कुछ भी नहीं ला के देना। और फिर मेरी मम्मी क्योंकि बहुत इंटेलिजेंट थी बचपन से ही तो वो इधर उधर से कागज़ उठा के अपने झोले में डाल लेती थी। उनको अच्छा लगता था कागज़ कलेक्ट करना क्योंकि उनको लगता था कि यही पढ़ाई होती है। जब वो थोड़ी बड़ी हुई तो वो अपने आप जाके बिना फ़ीस भरे, बिना किसी को बताए, जो लोकल स्कूल होता था गाँव में पेड़ के नीचे, वहाँ बैठ के पढ़ने लग गई। फिर वहाँ पे एक टीचर ने देखा कि ये लड़की तो बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत अच्छा पढ़ रही है, तो उन्होंने उनकी एडमिशन करवाई स्कूल में और उन्होंने ही उनका नामकरण किया। मेरी मम्मी का तो ढंग का नाम भी नहीं रखा था मेरे नाना नानी ने। और उस टाइम पे क्योंकि पेरेंट्स को ये सब चीज़ें नहीं पता थी कि इमोशनल निगलेक्ट क्या होता है, you know कि बच्चे को कैसे इमोशनली सपोर्ट करना होता है, तो उस टाइम पे तो सारे ही बच्चे ऑलमोस्ट निगलेक्टेड थे इमोशनली। और अगर आप एक लड़की हो तो तो आप और भी ज़्यादा निगलेक्टेड रहोगे इमोशनली। सो इन सब experiences की वजह से मेरी मम्मी ने बहुत ही ज़्यादा अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना लिया। उन्होंने सारे ऑड्स डिफाई करते हुए बिना किसी सपोर्ट के, उनको फाइनेंशियली किसी ने सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने सारे फीस अपने आप भरे, छोटे बच्चों को ट्यूशन दे दे के फीस कलेक्ट करके उन्होंने अपनी स्कूल और कॉलेज की फ़ीस दी। जहाँ तक मुझे पता है उन्होंने पहले एम फिल की और उसके बाद और भी कुछ कोर्सेज़ किए और उसके बाद फाइनली उन्होंने साइटोजेनेटिक्स में पीएचडी की और उनको उसके बाद बाहर जाने का मौका मिला था। अमेरिका में उनको जॉब मिली थी, लेकिन उन्होंने वो जॉब मना कर दी जस्ट because उस टाइम पे उनकी शादी मेरे पापा से होने वाली थी और मेरे पापा कह रहे थे कि उनको बाहर नहीं जाना है क्योंकि उनके पेरेंट्स इंडिया में हैं और वो चाहते हैं कि वो अपने पेरेंट्स को सपोर्ट करे। तो इसीलिए उनको मेरे पापा के साथ रहने के लिए अपने करियर को ना बोलनी पड़ी, अपने करियर को त्यागना पड़ा। और ये उनकी स्ट्रेंथ है, उनकी इंटेलिजेंस है, उनके स्किल्स हैं कि उन्होंने उसके बावजूद भी इंडिया में अपना बहुत अच्छा करियर बनाया। ऑल्दो अगर वो अमेरिका में होती तो ऑब्वियसली कुछ और ही हाइट्स पे होती, बट एनी which वे उन्होंने अप मेरे पापा के साथ मिलके एक बहुत ही अच्छा अपना करियर बनाया। अब जब मैं अपनी मम्मी की तरफ देखती हूँ और जो एक्शंस उन्होंने लिए, उनको देख के मुझे लगता है कि वो बहुत ही हाइपर इंडिपेंडेंट हो गई, क्योंकि उनको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं था उनके अलावा। तो वो एक बहुत ही एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग और हाइपर इंडिपेंडेंट इंसान बन गई। और ये भी एक ट्रॉमा रिस्पॉन्स होता है और हाइपर इंडिपेंडेंट होना भी हमारी मेंटल हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो ये तो थी मेरी मम्मी की कहानी। अब आते हैं मेरी कहानी के ऊपर कि मेरे साथ कैसे discrimination हुआ। तो वो सब बातें तो हैं ही कि बचपन में लोग आके कहते थे कि लड़कियाँ लड़कियों पे क्यों पैसा लगा रहे हो। उसके अलावा बहुत सारे रिलेटिव्स हमारे ऐसे थे जो मेरी मम्मी को बहुत परेशान करते थे इस बात के लिए कि उनकी सिर्फ दो लड़कियाँ हैं और कोई लड़का नहीं है। मेरे पेरेंट्स इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा अपोज़ करते थे। इन सब चीज़ों के अलावा मुझे बहुत ही इन्फेंटिलाइज़ किया है। अब आप सोचोगे कि इन्फेंटिलाइज़ करने का मतलब क्या होता है? इन्फेंटिलाइज़ करने का मतलब होता है कि किसी को बच्चा समझना, इवन जब वो बंदा 18 प्लस हो चुका है, 18 प्लस छोड़िए 30 साल का हो चुका है, तब भी उसको एक छोटा बच्चा समझना और ये समझना कि पेरेंट्स को उसके लिए डिसीजंस लेने पड़ेंगे और वो लायक नहीं है खुद के डिसीजंस लेने के लिए। अब देखो, बचपन में तो मैं बहुत ही ज़्यादा शाय हुआ करती थी, इंट्रोवर्टेड हुआ करती थी। अब भी हूँ इंट्रोवर्टेड, लेकिन अब मेरी जो अपने आप को लेके अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत बढ़ चुकी है और मैंने अपने आप को बहुत हील कर लिया है, जिसकी वजह से मेरे अंदर अब एक हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिसिटी और नेचुरल कॉन्फिडेंस है। और आप कॉन्फिडेंट और इंट्रोवर्ट दोनों हो सकते हो एक साथ। खैर, मैं बचपन में क्योंकि बहुत ही ज़्यादा शाय और इंट्रोवर्टेड थी, इसलिए भी क्योंकि मैं ऑटिज़्म स्पेक्ट्रम पे भी हूँ और ये चीज़ मुझे नहीं पता थी पहले, किसी को भी नहीं पता थी, मेरे पेरेंट्स डॉक्टर होने के बावजूद भी उनको नहीं पता थी। तो उनको लगता था कि ये बहुत ही डिपेंडेंट है हमारे ऊपर। और अगर आपका कोई बच्चा ऐसा है जो कि बहुत ही डिपेंडेंट रहता है इमोशनली और एक्सप्रेस करने के लिए अपने आप को, तो ऑब्वियसली आप उसको एनकरेज करोगे कि वो उस चीज़ से ग्रो हो जाए और अपने आप को एक्सप्रेस करना शुरू कर दे और इंडिपेंडेंट हो जाए। लेकिन मेरे पेरेंट्स ने उल्टा किया, उनको लगा कि हमें इसको और भी ज़्यादा शील्ड करना है। और मेरी मम्मी हमेशा मेरे साथ जाती थी इवन अंडरवियर शॉपिंग के लिए भी, क्योंकि मैं ऑटिज्म स्पेक्ट्रम पे हूँ और मेरे लिए स्ट्रेंजर्स से बात करना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट हुआ करता था, स्पेशली जब कोई ऐसी चीज़ हो जैसे कि अंडरवियर शॉपिंग, जो कि बहुत ही ज़्यादा ट्रेन किया जाता है सोसाइटी में शेम फील करना, उन सब चीज़ों से रिलेटेड। तो इन सब बातों की वजह से उन्होंने अपने माइंड में मुझे बहुत ज़्यादा इन्फेंटिलाइज़ किया। और इवन मैं इतनी दूर रही हूँ बैंगलोर में दो साल और घर से दूर रही हूँ पाँच साल अपने ग्रेजुएशन के लिए, उसके बावजूद भी उनको लगता था कि मैं एक छोटी सी बच्ची हूँ और मुझे हमेशा बताना पड़ेगा कि क्या करना है। और उस टाइम तक मैंने अपनी बहुत सारी खुद की चॉइसेस भी बनाई थी और बहुत सारी चीज़ें अपने पेरेंट्स से लड़ के करी थी। उसके बावजूद भी उनको लगता था कि मैं केपेबल नहीं हूँ अपने डिसीजंस लेने के लिए, जो कि एक और चीज़ है जो औरतों के साथ लोग करते हैं। वो ये समझते हैं कि औरतें अपने लिए डिसीजंस लेने के काबिल नहीं हैं, तो इसलिए हमें उनके लिए डिसीजन लेने पड़ेंगे।
हमें बताना पड़ेगा कि तुम्हारे लिए क्या सही है और क्या गलत है। womens day की बात करें तो मेरी मम्मी बहुत ही बड़ी women empowerment एम्बेसडर हैं। उनकी खुद की लाइफ तो एक बहुत बड़ी मिसाल है ही, उसके बावजूद भी वो औरतों के लिए बहुत काम करती हैं सोसाइटी में। लेकिन क्योंकि मैं उनकी बेटी हूँ तो मुझे पता है कि उनके अंदर की बात क्या है। तो जैसे कई बार केसेस आते थे कि कई बार किसी लड़की ने किसी लड़के से अपने पेरेंट्स के अगेंस्ट जाके शादी कर ली, तो मेरी मम्मी वहाँ पे जाके उस लड़की की बहुत मदद करती थी और जो भी उसको सपोर्ट की ज़रूरत है वो प्रोवाइड करती थी। लेकिन घर आके वो हमेशा रैंट करती थी कि किस तरह से आजकल की लड़कियाँ बिल्कुल बदतमीज़ हो गई हैं और वगैरह वगैरह, बहुत ही ज़्यादा उन लड़कियों को जज करती थी। और गिवन the fact कि उन्होंने भी अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाके मेरे पापा से शादी की थी, क्योंकि इनिशियली तो उनके पेरेंट्स राज़ी हो गए थे, लेकिन जब उनको पता चला था कि मेरे पापा के पास एक अच्छा घर नहीं है, सिर्फ एक मिट्टी का घर है, तो उन्होंने मना कर दिया था। लेकिन उस टाइम तक उनकी बॉन्डिंग हो चुकी थी, तो उन्होंने अपने आप शादी कर ली थी। बस फ़र्क सिर्फ इतना था कि भागने की बजाय उन्होंने अपने घर के आगे जो पार्क था मेरी मम्मी के घर के आगे, वहाँ पे शादी की थी। तो वो चीज़ भागना नहीं कहलाई। तो ये ना तो सिर्फ gender discrimination है बल्कि हिपोक्रेसी भी है। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हिपोक्रेसी भी एक बहुत बड़ी चीज़ है जो मुझे अपनी सोसाइटी में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। और ये लैक ऑफ सेल्फ अवेयरनेस, अपने आप की तरफ जागरूक ना होना दर्शाती है। तो मतलब हाँ, एक फसाद तो है सोसाइटी में women empowerment का, लेकिन मेंटालिटी अभी भी वही है, जजमेंट अभी भी वही है। हम लोग अभी भी औरतों को अपनी खुद की चॉइसेस लेने के लिए इतना बुरा जज करते हैं। और मैं ये सब उनको स्लैंडर करने के लिए या उनको एक्सपोज करने के लिए मैं ये सब नहीं कह रही हूँ। ये सब एक रियलिटी है, मेरा लिव्ड एक्सपीरियंस है। और ये सब सिर्फ मेरी मम्मी का ही नहीं बल्कि मेजॉरिटी लोग जो इस सोसाइटी में हैं उनका ये माइंडसेट है। इसीलिए मैं आपको ये चीज़ हाईलाइट करना चाहती हूँ कि शब्दों में और अपने एक्शंस में बहुत बड़ा डिफरेंस है when it comes to women's empowerment. हम लोग कहते तो हैं कि yes we stand for women's equality, we stand for equal rights, equal opportunities, we stand for this and that, but जब बात आती है अपने खुद के लोगों के साथ इस चीज़ को निभाने में, तब हम बिल्कुल वानटी पलटा खा जाते हैं। तो बचपन से ही मेरा ये मन था कि मुझे अपने पेरेंट्स को बहुत ही प्राउड फील करवाना है और मुझे उनकी हेल्प करनी है, क्योंकि उनका कोई लड़का नहीं है तो मुझे उनकी सपोर्ट बनना है, क्योंकि मैं उनके बिहेवियर में, उनकी बातों में ये देखती थी कि उनको कहीं ना कहीं तो फ़ील होता है कि उनका लड़का नहीं है, क्योंकि सोसाइटी उनको अजीब नज़रों से देखती है और अजीब बातें करती है और उनको छोटा समझती है और उनको तरह-तरह से अटैक करने की कोशिश करती हैं। तो मुझे लगता था कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और मेरा, मेरी इच्छा है कि मैं उनको एक लड़के जितनी सपोर्ट दे सकूँ। तो मैंने अपने सारे ड्रीम सेक्रीफाइस करके ये सोचा कि मैं भी डॉक्टर बनूँगी और उनके हॉस्पिटल को संभालूँगी और उनका लोड कम करूँगी। तो ये सब बातें मैंने तब से करनी शुरू की जब हम करियर चूज़ करते हैं टेंथ क्लास में, जब हमें स्ट्रीम चूज़ करनी होती है। तो मेरी मम्मी ने मुझे बोला कि तुम जो चाहे वो कर सकती हो, it's your wish, but hospital कौन संभालेगा जब हम बूढ़े हो जाएंगे। तो मुझे ये सेंटेंस आज भी याद है और ये सेंटेंस मेरे दिमाग में बिल्कुल छप गया था और मुझे था कि नहीं, मुझे अपने पेरेंट्स की हेल्प करनी ही करनी है, तो मैं डॉक्टर बन जाती हूँ। और वैसे भी क्योंकि मुझे पता था कि मैं सोशली थोड़ी अजीब हूँ और मुझे स्ट्रेंजर से बात करने में डर लगता है और ये सब चीज़ें जो है मेरी, जो कि सारे ऑटिज़्म के सिम्टम्स थे, लेकिन ऑब्वियसली मुझे उस टाइम पे नहीं पता था। तो मुझे ये था कि मैं बाहर जाके दुनिया में जॉब तो बिल्कुल नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि लोग इतने टॉक्सिक होते हैं, इतनी टॉक्सिक एनवायरनमेंट्स होती हैं बाहर दुनिया में, और कंपटीशन है और जॉब इंटरव्यूज़ हैं, और ये सब नेविगेट करना मेरे लिए बिल्कुल इम्पॉसिबल है। इसलिए मैंने सोचा कि ये एक विन विन सिचुएशन है कि मुझे सिर्फ डिग्री लेने तक दुनिया से लड़ना है, दुनिया को फेस करना है, उसके बाद मैं कंफर्टेबल हो जाऊंगी एटलीस्ट पेशेंट देखने में, तो फिर मैं अपने पेरेंट्स के हॉस्पिटल में काम कर सकती हूँ। मेरे लिए ऑलरेडी एम्प्लॉयमेंट है, यहाँ पे सपोर्ट है मेरे लिए, राइट। तो मैंने ये सोचा और मैं इस बात पे चल पड़ी और मैंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की है इस बात पे, डॉक्टर बनने के लिए, प्रोस्टोडोंटिस्ट बनने के लिए। मुझे ही पता है कि मैंने कितने सारे एलिमेंट्स के साथ लड़ाई की है, कितनी मुश्किल लाइफ जी है विदाउट एनी इमोशनल सपोर्ट। अगर आप मेरी पूरी स्टोरी जानना चाहते हैं तो आप मेरे Instagram पे जा सकते हैं, वहाँ पे आपको एक हाईलाइट मिलेगा जिसका नाम है स्टार्ट here. इतनी मुश्किलें मैंने इसलिए झेली क्योंकि उस सारे टाइम पीरियड में टेंथ क्लास से लेके प्रोस्टोडोंटिस्ट बनने तक ऑलमोस्ट टेन इयर्स थे जब मुझे बार-बार मेरे पेरेंट्स ये कह रहे थे कि हाँ हाँ हॉस्पिटल तो है ही हमारे पास, तुम्हें तो बस डिग्री लानी है, that's it, तुम्हें किसी भी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ही तुम अपनी डिग्री पूरी करोगी हम तुम्हारा क्लिनिक बना देंगे, तुम प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देना। और मैं इसी भरोसे के ऊपर मैंने वो दस साल गुजारे। फाइनली जब मैं प्रोस्टोडोंटिस्ट बन गई तो मैं अपने घर वापस गई और अपने पेरेंट्स को बोला कि मेरी स्टडी ख़त्म हो गई है, तो प्लीज़ आप मेरा क्लिनिक बनाना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि I am ready. I was ready, क्योंकि मैंने इंडिया के बेस्ट प्रोस्टोडोंटिस्ट से सीखा है।
जो इंडियन प्रोस्थोडोंटिक सोसाइटी की प्रेसिडेंट थी, वो मेरी पर्सनल गाइड थी। सो, आप सोच ही सकते हो कि मैंने किस लेवल की पढ़ाई की और किस लेवल का मैंने काम सीखा था वहाँ पे और मैं हंड्रेड परसेंट रेडी थी पेशेंट्स के साथ काम करने में। लेकिन मेरे पेरेंट्स उस चीज़ को टालते गए टालते गए टालते गए। वो डिफरेंट डिफरेंट बहाने बनाने लगे। जैसे कि वो प्लम्बर आएगा, वो कुछ करेगा, वॉल पैनल वाले को बोला है, वो कह रहा है कल आएगा, परसों आएगा। बस यही करते करते छः महीने हो गए और उन्होंने मेरा क्लिनिक नहीं बनाया। और वो मुझे ये कहते रहे कि तुम दूसरे डेंटिस्ट के क्लिनिक में जाओ, वो भी बिना किसी पेमेंट के, और वहाँ पे जाके पहले प्रैक्टिस करो। और ये मेरे वैल्यूज़ के बिल्कुल अगेंस्ट था क्योंकि मैं ऑलरेडी सीख के आई हूँ, हंड्रेड परसेंट रेडी होके आई हूँ, उसके बावजूद भी उनको ये लग रहा था कि मैं रेडी नहीं हूँ। और इसमें एक gender discrimination का भी एक लेयर है। किसी ना किसी लेवल पे ये लग रहा था कि क्योंकि मैं एक लड़की हूँ तो शायद मैं एक क्लिनिक संभालने के लायक नहीं हूँ। और मैंने उन छः महीने कैसे उस जगह पे जाके दूसरे डेंटिस्ट के क्लिनिक पे काम किया विदाउट एनी पेमेंट, वो मुझे ही पता है। मैं रोज़ शाम को आते टाइम अपनी गाड़ी एक मंदिर के सामने रोक के बहुत ही रोया करती थी। पंद्रह बीस मिनट वहाँ पे रो के अपना सारा जो है इमोशनल बैगेज वो निकाल के भगवान से प्रार्थना करके उसके बाद मैं घर आती थी। एक टाइम ऐसा आ गया था कि मुझे सुबह उठने का ही मन नहीं करता था और मुझे उस पर भी डांट पड़ती थी कि तुम कितनी इररिस्पॉन्सिबल हो, बिल्कुल यूजलेस बन चुकी हो। फिर तंग आके मैंने अपनी मम्मी को एक दिन पूछ ही लिया, आखिर आप चाहते क्या हो मेरे से, क्या करूँ मैं अपनी लाइफ में? तो फाइनली मेरी मम्मी बोल पड़ी। तब मुझे पता चला कि वो मेरा क्लिनिक बनाना इसलिए टाल रहे थे क्योंकि इसके पीछे एक जेंडर डिस्क्रिमिनेटरी बिलीफ था और मेरी ज़िंदगी का one of the biggest betrayal जो मेरे पेरेंट्स ने मेरे साथ किया है। एक नहीं, दो नहीं, उन्होंने कई बिट्रेयल्स किए हैं, लेकिन ये वन ऑफ द बिगेस्ट था। जब मेरी मम्मी ने ये कहा तो मेरी दुनिया तबाह हो गई। अब मैं उनके वर्ड्स पैराफ्रेज करके आपको बता रही हूँ। वो नेबर आंटी के पास मैं गई थी, उनसे डिस्कस कर रही थी कि हमें क्लिनिक बनाना चाहिए रियो के लिए कि नहीं बनाना चाहिए। तो वो नेबर आंटी कह रही थी कि आप क्यों लड़की में पैसे लगा रहे हो, ये तो वेस्ट है, लड़की तो शादी करके चली जाएगी, तो आप क्या करोगे अपने क्लिनिक का? तो आप एक काम करो, उसकी शादी कर दो, वो ज़्यादा बेटर है, अपने पैसे जो है उसकी शादी में लगा दो धूमधाम से। फिर वो जब अपने ससुराल जाएँगी तो वहाँ बना लेगी अपना क्लिनिक। ये वर्ड्स सुन के मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन जैसे खिसक गई हो, क्योंकि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी मम्मी जो खुद इतनी निगलेक्ट हुई है अपनी परिवार से, मेरी मम्मी जो एक women empowerment की एम्बेसडर हैं सोसाइटी में, वो ये कह रही थी कि लड़कियों में पैसा डालना वेस्ट है और वो नेबर्स की बात सुन रही थी। वो ये नहीं देख रही थी कि उनकी बेटी कितनी केपेबल है और रेडी है क्लिनिक में काम करने के लिए। इतने साल जो उन्होंने प्रॉमिस किए उनका कुछ नहीं, और जो उसने इतने सेक्रीफाइस किए, अपनी सारी ज़िंदगी, अपने सारे ड्रीम्स उसने सेक्रीफाइस करके आपके पीछे लगा दिए और आप आज उसको बिट्रे कर रहे हो इस तरह से। मेरा दिल बहुत ही ज़्यादा टूट गया ये सुन के, और पिछले सारे बिट्रेयल मुझे सेंसिबल लगने लग गए थे उस टाइम पे, क्योंकि उन सारे बिट्रेयल्स के पीछे भी gender discrimination था जो कि मुझे आज तक दिखाई नहीं दिया था। मैंने अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने की कोशिश की, उनको बताया कि आप देखो मैं इतनी केपेबल हूँ, मैं सबसे बेस्ट से सीख के आई हूँ, मेरा क्लिनिक बनवा दीजिए। अगर मेरी शादी होती है तो मैं या तो अपने किसी दोस्त को इस क्लिनिक में लगा दूँगी, क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त बन चुके थे ऑब्वियसली उस टाइम तक जो डेंटिस्ट थे और जो खुशी-खुशी उस क्लिनिक में काम कर लेंगे रेंट पे या लीज पे। और अगर ये नहीं हो पाया तो मैं अपना क्लिनिक एक ट्रक में डाल के वहाँ ले जाऊँगी जहाँ पे भी मेरी शादी होगी। You know dental clinic तो ट्रांसपोर्ट हो सकते हैं बहुत ही ईजीली। मेरे सारे रीजंस को उन्होंने नकार दिया और उन्होंने यही बोला कि हम नहीं कर सकते इन्वेस्ट। मैंने एक्सेप्ट कर लिया कि मुझे अब शादी ही करनी पड़ेगी अपने माँ बाप की नज़रों में एक्सेप्टेबल होने के लिए। और फिर मैंने उनसे पूछा कि आपको किस तरह का दामाद चाहिए, और उन्होंने मुझे एक लिस्ट दी। जो मेरी शादी की कहानी है वो तो बहुत ही लंबी है, वो तो पूरी एक और पॉडकास्ट बन जाएगी। तो बेटर यही होगा कि आप अगर मेरे Instagram पे जाके वो हाईलाइट चेकआउट करें जिसमें मैंने अपनी सारी कहानी लिखी है। लेकिन उस कहानी का सार भी यही है कि उन्होंने मुझे उस चीज़ में भी इन्फेंटलाइज किया। उनको लगा कि मैं लड़की होने के नाते केपेबल नहीं हूँ अपना खुद का हस्बैंड चूज़ करने में, लोगों को परखने में, और मुझे बहुत ही ईजीली स्कैम किया जा सकता है और जो भी लड़का मैंने चूज़ किया है वो मुझे स्कैम ही कर रहा है और मैं एक भोली भाली सी लड़की हूँ। तो आप देख सकते हो कि मेरी लाइफ में ये एक बहुत ही बड़ा थीम रहा है कि लड़कियों को किस तरह से निगलेक्ट किया जाता है, ना सिर्फ इमोशनली बट बाकी वेज में भी। और कई बार ऐसे होता है कि पेरेंट्स को लगता है कि वो अपनी बेटियों को सपोर्ट कर रहे हैं और वो अपनी बेटियों को you know empower कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में वो ऐसा नहीं कर रहे होते। उनके सिर्फ वर्ड्स होते हैं women empowerment वाले, लेकिन एक्शंस नहीं होते हैं। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि उनके बिलीफ्स अभी भी वहीं अटके हुए हैं, उनके बिलीफ्स चेंज नहीं हुए हैं। बिलीफ्स जैसे कि औरतें केपेबल नहीं है खुद से डिसीजन लेने के लिए, बिलीफ्स जैसे कि औरतों में इन्वेस्ट करना वर्थ नहीं है क्योंकि वो तो चली जाएंगी। ऑल्दो इसमें सच्चाई है कि हाँ, लड़की चली जाएगी शादी करके, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम उसमें इन्वेस्ट ही नहीं करोगे। ऑब्वियसली अगर मेरी जगह लड़का होता तो मेरा क्लिनिक इमीडिएटली बन चुका होता, क्या पता मेरी ग्रेजुएशन से पहले ही बन चुका होता और मुझे कुछ कहने की भी ज़रूरत ना पड़ती। तो बात प्रिंसिपल की है, किसी को कितना केपेबल समझते हो, कितना वर्दी समझते हो उस चीज़ के लिए। जब बात आती है ऐसी इन्वेस्टमेंट्स की, एजुकेशन या क्लिनिक या कोई बिजनेस, तो एजुकेशन तो बंदे के साथ ही चली जाएगी ना जहाँ भी वो जाएगा, और बिजनेस को भी ट्रांसपोर्ट करना पॉसिबल है। तो ये सब बातें तो बिल्कुल बकवास हैं। अगर आपको मेरी स्टोरीज रिलेटेबल लगी हों तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आप इसे यूट्यूब पे सुन रहे हो। और अगर आप अपनी खुद की स्टोरी शेयर करना चाहते हो तो आप मुझे डीएम भी कर सकते हो Instagram पे, या फिर मुझे ईमेल कर सकते हो। तो आइए इस सोसाइटी में वर्ड्स और एक्शंस के बीच का जो गैप है वो हम क्लोज़ करें। आइए लोगों को सिखाएं कि किस तरह से gender discrimination अभी भी हो रही है और किस तरह से हमें अपने इनग्रेन्ड बिलीफ्स को चेंज कर लेना चाहिए फाइनली, क्योंकि बहुत हो चुका। women empowerment का झंडा लहराने से, women empowerment के फंक्शंस पे जाने से, women empowerment के अवार्ड्स देने से कुछ नहीं होता। अपनी बेटियों को ये पूछें कि उनकी इच्छा क्या है, उनके सपने क्या है, और अपने सपने उन पे थोपना बंद करें। हर एक इंसान वर्दी है और एज अ पेरेंट ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने बच्चे को अनकंडीशनली प्यार करें, चाहे वो किसी भी जेंडर का हो या कितनी भी उसकी कैपेबिलिटी हो। आइए मिलके इन gender discrimination के जनरेशनल पैटर्न्स को हम ब्रेक करें और इंश्योर करें कि हमारी आगे की जनरेशन में ये चीज़ें रिपीट ना हो। इसीलिए अगर आपकी एक बेटी है तो आप उसको फुली एम्पावर करो ताकि वो अपने आप को हंड्रेड परसेंट एक्सप्रेस कर पाए, जैसी वो है बिल्कुल वैसी ही रह पाए और सोसाइटी के लिए उसको बदलना ना पड़े। सोसाइटी के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, अपनी फैमिली के लिए अपने सपनों को सेक्रीफाइस ना करना पड़े। और हम औरतों को इन्फेंटिलाइज करना बंद करें। हम भी अपने डिसीजंस खुद ले सकते हैं और अगर हमने कोई डिसीजन गलत लिया है तो हम ऑब्वियसली उससे सीखेंगे, जस्ट लाइक एनीबॉडी एल्स। तो आइए अपने शब्दों और अपने एक्शंस के बीच का जो गैप है उन्हें बंद करते हैं और असल में औरतों को एम्पावर करते हैं।